आज का जो हमारा इंट्रस्टिंग फूड है वो बनाना नहीं है वो है बनाना स्किन केले का छिलका मैंने अभी केला खाया है और इसका छिलका संभाल के रखा है क्योंकि इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं मैं हर बारी केला खाने के बाद ये चीज़े फॉलो करती हूँ ये वीडियो देखने के बाद I'm sure आप भी ये चीज़े फॉलो करेंगे Hello friends, आज की वीडियो जो मैं लेके आई हूँ ये मेरी college time के एक notorious memory से related है मैं वो memory आपके साथ share करती हूँ जब मैं college में थी तो मेरी एक लड़की के साथ अक्सर अनबन रहती थी एक दिन केला खाते हुए मैंने केले का चिलका उसके पैरों के पास गिरा दिया ये सोचके कि वो गिरेगी और बहुत मज़ा आएगा वो आगे बढ़ी गिरी हम सब को बहुत मज़ा आया पर चब मैंने nutrition का course करा तब मैं को realize हुआ ओहो ये मैंने क्या कर दिया उसके गिरने से में को कोई फरक नी पड़ा कि ये लेका चिलका वेस्ट कर दिया मैंने Friends, इससे पहले हम इस interesting वीडियो में आगे बढ़े Please मेरे चैनल को subscribe कीजिए सब्सक्राइब के साथ में ही एक चोट असा बेल बटन है उसको जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि मेरे वीडियो के सारे notifications आपको time to time मिलते रहे and please like, comment क्यूंकि एक वीडियो बनाने के लिए हम उस पे पहले research करते हैं then script, then editing, video, recording we take good time ताकि हम एक अच्छा product एक अच्छा output आप तक पहुचा सके so at least subscription तो बनता है तो चलिए start करते हैं आज का जो हमारा interesting food है वो banana नहीं है वो है banana skin केले का छिलका मैंने अभी केला खाये है और इसका छिलका संभाल के रखा है क्योंकि इसके बहुत सारे benefits है मैं हर बारी केला खाने के बाद ये चीज़े follow करती हूँ ये वीडियो देखने के बाद I'm sure आप भी ये चीज़े follow करेंगे केला के skin सबसे अच्छा होता है हमारी skin के लिए तो अगर आपको skin की कोई problem है जैसे की bug bite, itches या आइस के नीचे swollen, soul हो जाता है आइस के नीचे puffiness हो जाना सूच जाना या अगर आपके skin में pimples हो गए है उनके निशान है सो आपको क्या करना है बस आप केले के pieces को छोटा-छोटा काटिए और अपने skin के ऊपर उसे रब करें सो मैंने ये लिया केले का छलका इसको आप अपनी skin के ऊपर ऐसे रब कीजिए फॉर 5 तू 10 मिनिट्स जहां पे भी आपके आकने स्कार्स हैं या आप अपने पूरे फेस पे नेक पे अच्छे से इसको बॉड़ी पे भी यूज कर सकते हैं 10 मिनिट्स के बाद इसको छोड़ दीजिए और देन वाश इट विद प्लेन रानिंग वाटर आप खुद नोट करेंगे कि आपकी स्किन थोड़ी ब्राइट हो गई है जो आपने स्कार्स थे वो थोड़ी से लाइट होने शुरू हो गए है और जो आइस के नीचे पफिनेस है वो कम हो गई है पफिनेस कैसे ठीक होती है ऐसे ही आपने पीस लिया के ले के स्किन का और उसको अपनी आइस के ऊपर ऐसे रखना है बस उसको 10-15 मिनिट्स के लिए रखिये and relax for that time you'll observe the changes in yourself soon next इसकिन का benefit है which is related to your teeth जो natural practitioners होते हैं जो natural पैथी में deal करते हैं वो इस चीज़ पर claim करते हैं कि केले के स्किन में anti-bacterial activities पाई जाती हैं जो कि आपके टीथ को और गम्स को strong बनाती है in fact studies में ये भी दिखाया गया है कि अगर आप केले के स्किन को रोज एक वीक के लिए अपने टीथ पे रब करेंगे तो आपके gum strong होंगे और आपके टीथ white हो जाएंगे so I guess we can give it a try इसको try करने में कोई problem नहीं है हम जरूर कर सकते हैं कोई cost नहीं है इसका it's free of cost अगर आपको headache की बहुत जादा complaint रहती है I'm not talking about migraine पर अगर normal सरदर्द की बहुत जादा problem रहती है तो भी केले का छिलका is a blessing for you अब क्या कर सकते हैं आपने छिलका लिया इसको freezer में रखा थोड़ी देर के लिए जब ये freeze हो जाएगा तो एक piece, long piece को लेके अपने forehead पे रखना है और एक piece को अपने back of neck पे रखना है और उसके बाद थोड़ी देर के लिए आइस close करके लेट जाना है जो ये skin है इस skin के अंदर बहुत nutrients पाए जाते हैं It is very good in vitamin B6, B12, fiber, protein, magnesium and potassium ये सारे nutrients मिलके हमारे teeth को हमारी skin को, हमारी sleep को हमारी health को, इन सब को improve करते हैं आपको एक interesting fact बताती हैं friends जो sports celebrities भी होते हैं वो भी चब ब्रेक लेते हैं So they prefer eating one to two banana at a time ताकि उनको instant energy मिल सके तो एक छोड़ी सी advice मैं उन्हें भी देना चाहूंगी कि जब भी आप क्यूंकि इतने hectic schedule में हो तो जब भी आप ऐसे banana खाएं तो उसी वक्त थोड़ी देर के लिए अपने आपको relax करने के लिए एक पील अपने आइस पे रखें एक forehead पे और एक back of neck थोड़ी देर के लिए इसे ही but you will feel relaxed केले का benefit है केले के skin का भी बहुत benefit है और जब ये दोनों को आप एक साथ लेंगे so just imagine your body will feel so healthy केले के skin को अकसर कुछ कमपनीज आज इन इंग्रीडियंट भी यूज करते हैं अपना हेर मास्क बनाने के लिए इसका मतलब हम इस पील को अपने हेर को इंप्रूफ करने के लिए भी यूज कर सकते हैं तो उसके लिए आप क्या करें आपने केले के छिलके को पीसे में कट करा blend करा you can add anything आप उसमें कर्ट डाल सकते हैं आप उसमें एक डाल सकते हैं यह चीज़े आड़ कीजिए उसका पेस्ट बनाईए and apply on your hair for smooth, silky, shiny and healthy hair एक बहुत interesting point usually जब हमारे silver wares, silver ornaments जब dark हो जाते हैं सो हम jewelers के पास जाते हैं एक बारी आप उनको केले के पील से भी रफ करके देखिए क्योंकि कुछ experiments ने शो करा है जब भी आप अपने silver ornaments को या silver products को skin से, केले की skin से रफ करते हैं सो उनमें भी एक shine और glow आता है in fact, not only silver, कई लोग leather के shoes पे भी यह रफ करते हैं ताकि उनके shoes shine कर सकें so give it a try once friends मैं आपको एक बहुत interesting और important बात बताते हो heart disease, एक बहुत common reason है death का इंडिया में बहुत cases देखे जाते हैं जिनकी death हुई है because of heart issues banana एक ऐसा fruit है which has good amount of potassium और potassium एक ऐसा mineral है जो कि आपके heart को strong करता है और आपके BP को normal लाने में help करता है almost एक banana में 0.4 gram potassium पाया जाता है और हमारी science के studies कहती हैं कि almost अगर आप एक दिन में 1.4 gram potassium लेते हो so आप 26% risk कम कर देते हो heart disease होने का future में so I guess इस बात को सुनके you feel more motivate कि हां मेरको banana खाना चाहिए एक नहीं दिन में at least two bananas are very healthy for you केला खाओ गे तभी तो केले का चलका बचेगा और फिर उसी से ही तो बाकी benefits आपको मिलेंगे last point but not the least आजकल के बहुत hectic schedule में ना आना हम सबके लिए बहुत common problem हो गई है उसके लिए usually हम नीन की दवाईया लेने जाते हैं एक बारी आप banana peel try कीजिए what you can do is this banana peel की चाय बनती है so आप पानी लीजिए टेक पान उसमें एक ग्लास गरम पानी and add some banana peels add little bit of honey and little bit of cinnamon to give it a taste और उसके बाद सिर्फ एक या दो बाले दीजिए हम अपनी चाय के तरे इंडियन चाय के तरे बहुत जादा बॉil नहीं करना उसे 2-3 bottles दीजिए और specially sown इसे थोड़ी देर पहले इसे पीजेगा इसमें caffeine नहीं है so आसा नहीं है कि इसको पीने के बाद नहीं आएगी and this peel gives you a sound sleep क्योंकि as I told you इसमें magnesium है, इसमें potassium है magnesium is very important अगर आपको नहीं आती so you need magnesium and this tea will give you a sound sleep I hope आपको ये video पसंद आया try these tips once and wait for my next video so इसके साथ ही हमारा आज का ये video खतम होता है friends, आपके जो भी questions है, please ask me नीचे comments box में पूछिये मुझसे I'll definitely answer them I'll try to answer them in a day अगर मैं नहीं कर सकी, तो couple of days for sure आपको answer मिल जाएगा thanks for watching, sayonara 3 5 6 6 10 20 25